श्री शिवाय नमस्ते दोस्तों, भगवान शिव जी आपकी हर मनोकामना पूरी करे, इसी कामना के साथ आज का वीडियो हम शुरू करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले मेरी सभी प्यारी माताओं बहनों को आने वाले 20 अक्टूबर साल 2024 को करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं। 20 अक्टूबर साल 2024 दिन रविवार को पूरे विधिवत तरीके से करवा चौथ का व्रत हर सुहागन महिलाओं के द्वारा किया जाएगा। दोस्तों, करवा चौथ व्रत में सास की थाली यानी बायने का बहुत ही ज़्यादा महत्व बतलाया गया है। बहुत सारे राज्यों में सास का बायना निकालने का एक अलग ही महत्व है। तो जो भी मेरी माताएं बहनें सास का बायना निकालती हैं, सास की एक अलग से सुहाग की थाली तैयार करती है, तो वो किस तरह से कर सकती है, आज इस वीडियो में आपके साथ सब कुछ शेयर करने वाली हूँ दोस्तों। तो वीडियो को पूरा ध्यान से अंत तक देखिएगा, सुनिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को जोर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले हमें एक थाल लेनी है, आप थाली भी ले सकते हैं स्टील की, और उसके ऊपर एक सुंदर सा लाल कपड़ा या आप चुनरी बिछा सकते हैं। जैसे कि करवा चौथ व्रत सुहाग का प्रतीक है और सुहाग के प्रतीक का सबसे ज़्यादा प्रिय रंग जो है वो लाल होता है, तो इस तरह से जो है वो लाल रंग आप ले सकते हैं कपड़े का। थाली रख ली है एक स्टील की, आप चाहे तो कांसे या पीतल की भी रख सकते हैं। और इस तरह से हमें एक लाल कपड़ा या चुनरी अच्छे से बिछा लेना है, जिससे थाली जो है वो दिखने में सुंदर लगे। इस तरह से थाली जो है वो हमको पहले से ही तैयार करके रख लेना है। पूजा वाले दिन हमारे पास बहुत कम समय रहता है और काम ज़्यादा रहता है, इसलिए हम ये सामग्री जो है पूजन की पहले से तैयारी करके रख लेंगे सभी चीज़ों का, तो हमें पूजा करने में बहुत आसानी होगी। सबसे पहले हमें जो है वो अपने सामर्थ्य के हिसाब से, अपनी स्वेच्छा के हिसाब से ही सामग्रियां और बायना निकालना है। आप चाहे तो ब्लाउज पीस भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो है वो लाल पीली सुहाग का बहुत ही ज़्यादा अच्छा रंग माना जाता है, तो मैंने लाल पीली जो है वो साड़ी रखी है। अगर आपका सामर्थ्य नहीं है साड़ी रखने का तो आप ब्लाउज पीस का कपड़ा भी रख सकते हैं। ठीक है, तो अपने स्वेच्छा के अनुसार अपने सामर्थ्य के हिसाब से कार्य करेगा दोस्तों। ठीक है, अपने ऊपर बर्डन बिल्कुल भी नहीं लेना है। अब यहाँ पर मैंने साड़ी रख ली है और आगे की चीज़ आपको बताती जाती हूँ, स्टेप बाय स्टेप आप देख लीजिए और इसी तरह से आप थाली अपनी बायने का तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए लाल बहुत सुंदर सी मैंने यहाँ पर प्लेन चूड़ियाँ रखी हैं, साड़ी के साथ मैच भी कर जाएंगी। जैसा कि मैंने कहा लाल रंग बहुत ही ज़्यादा मतलब सुहाग का प्रतीक होता है ना, तो इसलिए लाल लाल हो तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने लाल रंग की सुंदर सुंदर सी चूड़ियाँ यहाँ पर रख ली हैं। अब देखिए सोलह श्रृंगार में जो है वो बिंदी भी बहुत महत्वपूर्ण है, तो हमको जो है वो कम से कम पांच सुहाग का सामान अवश्य देना चाहिए। तो यहाँ पर चूड़ी रख ली है, बिंदी रख ली है।
इस हिसाब से अच्छी तरह से थाली जो है वो सजा लेंगे हम। अगली चीज़ क्या आ जाती है दोस्तों, सिंदूर, ठीक है। तो आप चाहे तो सूखा सिंदूर जो लाल वाला होता है, पीला वाला भी आप रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने देखिए इस तरह से जो आता है ना, ये लाल रंग का सिंदूर है, तो इस तरह से यहाँ पर हम सिंदूर भी रख लेंगे। अगली चीज़ जो है वो थाली में हमको सजानी है, बायने में रखनी है, वो है महावर, ठीक है दोस्तों। तो इसे छोटे वाले पैकेट आते हैं ना, मैंने बॉटल नहीं ली है इस बार, तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा जो है वो पैकेट महावर का रख दूंगी। तो देखिए चूड़ी, बिंदी, सिंदूर, आलता, इतनी चीज़ें भी जो है वो आप दे सकते हैं, अपने हिसाब से तैयार करके आप दे सकते हैं। अगली चीज़ क्या है दोस्तों, मेहंदी। तो आप मेहंदी भी यहाँ पे रख देंगे। इस तरह से मेहंदी भी जो है वो सोलह श्रृंगार में आती है, तो मेहंदी का भी एक अलग ही महत्व होता है सोलह श्रृंगार में। तो यहाँ पर हम मेहंदी भी इस तरह से रख देंगे। देखिए चूड़ी, बिंदी, सिंदूर, महावर, मेहंदी, इतनी भी चीज़ें जो है आप आसानी से बायना बनाकर अपनी सास का निकाल सकते हैं और उन्हें अपने खुशी-खुशी जो है वो दे सकते हैं। अब हम यहाँ पर नेल पेंट रख देते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर नेल पेंट रख दी है। मुझे लाल रंग नहीं मिला तो मैंने यहाँ जो है वो गुलाबी रंग की जो है वो नेल पेंट रख दी है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर काजल भी हम रख देंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि जितनी चीज़ें मैं दिखा रही हूँ आप उतनी चीज़ें ही रखनी है बायने में, नहीं, आप चूड़ी, बिंदी, सिंदूर, एक ब्लाउज पीस का कपड़ा भी जो है वो दे सकते हैं। और यहाँ पर देखिए क्लेचर रख लिया है, सुंदर सा मैचिंग का क्लेचर मिल गया था तो मैंने इसे भी जो है वो यहाँ पर रख दिया है। और ये सारी चीज़ें हमें ना पूजा के स्थान पर जब हम पूजा करते हैं तो उस चौकी पे ही रखनी होती है, अच्छी तरह से मिनसना होता है, अच्छी तरह से सामग्री को पूजना होता है और उसके बाद ही जो है वो हमें अपनी सासू माँ को बायने में देना होता है। इस तरह से यहाँ पर एक क्रीम रख ली है मैंने और इस तरह से जो है वो थाली सजी देखिए कितनी सुंदर रख ली है। अब यहाँ पर लिपस्टिक रख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो है वो पिंक कलर की यानी गुलाबी रंग की जो है वो लिपस्टिक यहाँ पे रख दी है। देखिए जितनी आपकी सामर्थ्य है ना उस हिसाब से कार्य करेगा। मैं मैंने पहले भी आपको बतला दिया है। आप चाहे तो चांदी की इस तरह से पायल है मैं लेकर आई हूँ इस बार, तो आप पायल रख सकते हैं। आप जो है वो बिछुआ भी रख सकते हैं और अगर नहीं है तो आप कुछ मत रखिए, ना बिछुआ रखिए ना पायल रखिए, आप अपने सामर्थ्य के हिसाब से जो है वो यहाँ पर दक्षिणा भी रख सकते हैं। पर मैंने लेकर आई थी पायल तो मैंने आपको यहाँ पर बायने निकालते समय दिखला दी है। मीठा रख सकते हैं आप, मिठाई भी रख सकते हैं और इस तरह से आप एक फल रखकर भी जो है वो बायने में दे सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इतनी चीज़ें आप दे सकते हैं। साथ ही साथ हम दक्षिणा रख देंगे अपने सामर्थ्य की, अपनी स्वेच्छा के अनुसार। तो आपका जितना सामर्थ्य स्वेच्छा है आप इससे ज़्यादा भी रख सकते हैं और इससे कम भी रख सकते हैं। इस बायने में, इस सामान में अगर कुछ कम बेसी होगी तो वो उस दक्षिणा से जो है वो पूरी हो जाएगी। तो यहाँ देखिए इस तरह से अच्छी तरह से जो है वो थाली सजा लेंगे बायने की। अब इसको पूजा के स्थान पे रखेंगे, पूजेंगे। मिनसने के बाद जो है वो हमें अपनी सासू माँ को बायना निकालना पड़ता है। तो जिन लोगों के यहाँ बायना निकाला जाता है अपनी सास का, और जिनके यहाँ इस तरह से दिया जाता है तो वो इस तरह से थाल को तैयार करके अपनी सास के लिए बायना निकाल सकती हैं और उन्हें खुशी खुशी दे सकती हैं। अच्छा, बहुत सारे लोगों का प्रश्न आता है कि अगर सास नहीं है तो हम बायने को आ, मतलब किसको देंगे। हमारे यहाँ रिवाज है बायना देने का, पर सास नहीं है किसको दें। देखिए, आप अपनी ननंद को दे सकते हैं, अगर आपके आसपास हैं या आप उनसे मिलने वाले हो तो ये बायना जो है वो आप अपनी ननंद को भी दे सकते हो, आप अपनी जेठानी को भी दे सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप बायने की तैयारी अच्छे से पहले से ही करके रख लीजिएगा, पूजा वाले दिन हड़बड़ी ना हो और आप अपनी पूजा समय से और प्रसन्नता के साथ अच्छे से कर सकें। आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक छोटा सा लाइक हमें प्रेरित करता है और भी अच्छे अच्छे नए नए वीडियो बनाने के लिए। बहुत जल्द मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक शिव शिवाय नमस्तुभ्यम। धन्यवाद दोस्तों।